पाठ तेरह, Girdhar Ki Kundaliyan. पाठ प्रवेश। गिरिधर कविराज मूलतः कुंडलियां लिखते थे, जिनकी विशेषता होती है इनकी छह पंक्तियां। गिरिधर कवि अपनी कुंडलियों की दूसरी पंक्ति के अंतिम भाग का प्रयोग बड़े ही अनूठे ढंग से तीसरी पंक्ति के प्रथम भाग में करते थे। कुंडलियों की भाषा लोक भाषा अवधी एवं पंजाबी का मिश्रण है। कवि जगत की सच्चाई, व्यवहारिकता एवं सूझबूझ आदि को प्रकट करते हुए कहते हैं कि जो बीत गया, व्यक्ति उसका शोक कर वर्तमान को निरर्थक न करे। धन दौलत तो चंचल है, आज है तो कल नहीं, इसलिए व्यक्ति को धन का अहंकार नहीं करना चाहिए। कोई भी काम करने से पहले उस पर अच्छी तरह सोच विचार कर लेना चाहिए। बिना सोचे समझे किए काम से पछताना पड़ता है। समाज में गुणी व्यक्ति के प्रति सभी नतमस्तक होते हैं और निर्गुणी के प्रति दुराव रखते हैं। दौलत पाए न कीजिए सपनेहु अभिमान, चंचल जल दिन चारि को ठाऊ न रहत निदान। ठाऊ न रहत निदान जियत जग में जस लीजै, मीठे वचन सुनाए विनय सब ही की कीजै। कह गिरिधर कवि राय अरे यह सब घट दौलत, पाहुन निस दिन चारे रहत सब ही के दौलत। बीती ताहि बिसारी दे आगे की सुधि लेई, जो बनि आवै सहज में ताही में चित देई। ताही में चित देई बात जोई बनि आवै, दुर्जन हंसे न कोई चित्त में खता न पावै। कह गिरिधर कवि राय यही करु मन परतीति, आगे को सुख समुझी होई बीती सो बीती। बिना विचारे जो करे सो पाछै पछताए, काम बिगारे आपनो जग में होत हंसाए। जग में होत हंसाए चित्त में चैन न पावै, खान पान सनमान राग रंग मन ही न भावै। कह गिरिधर कवि राय दुख कछु टरत न टारै, खटकत है जिय माही कियो जो बिना विचारै। गुण के गाहक सहस नर बिन गुण लहै न कोय, जैसे काग कोकिला शब्द सुनै सब कोय। शब्द सुनै सब कोय कोकिला सबै सुहावन, दो को एक रंग काग सब भय अपावन। कह गिरिधर कवि राय सुनो हो ठाकुर मन के, बिन गुण लहै न कोय सहस नर गाहक गुण के।